तो नमस्कार दोस्तों स्वागत आपकी प्यारे चैनल पर और दोस्तों आज के वीडियो के अंदर हम जो एकर्लिक शीट लगाते हैं अगर एकर्लिक के ऊपर एकर्लिक लगाते हैं तो उसकी जो फिनिसिंग किस परकार से करते हैं तो उसके बारे में जानकारी है तो फोटा सा वीडियो होने वाला है दोस्तों और अगर आप हमारे चैनल के ऊपर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब जूरूर करें और बेल आइकन को प्रेस करें ताकि आने वाला है वीडियो स्ट्रास को लाओ सा rick吗 गांचECT है यह आपको हैंड वाला जो रटर लेना है और इसके अंदर कौन सो बिट लगाना है गांचट इसके नदर यह हमने बिट कर ले ग्लाणर हो जाएगा, आप पर राउंड हो रहा है, यहां पर राउंड हो रहा है, यहां पर बिल्कुल लगने का चान्स भी नहीं होता, बिल्कुल लगती भीने है, एककरलिक और यहां पर यह वाला बीट आपको जो है ले लेना है अब मैं दिखाता हूँ आपको किस परकार से इसको finishing कर रहा हूँ जैसे कि आप देख सकते हो यहां पर अभी यहां तक तो मैंने rotor चलाया हुआ है अब इसके बाद में मैं इसको finishing करके दिखाऊंगा इधर वाली आप देख सकते हो, इतनी बार है ये टकर ये वाली टकर इतनी बार है, इसको मैं फिनिशिंग करके दिखाता हूँ आपको, तो वीडियो में बने रहे और हमारे चैनल को फ्लीज सब्सक्राइब जरूर करें यह देखे इतना बार है इतना बार है तो मैं इसको फिनिसिंग करके दिखाता हूं मैं आपको । । ० ॥ ० १ जाइब भीजिए जाइब जाइब भीजिए जाइब दो आएब जाइब तो गैज आप देख सकते हो यहां पर पूरा हमने जो रोटर गुमा दिया है अब आपको यह पनी निकाल के दिखा देता हूं किस तरह से फिनिसिंग हुई है तो आप देख सकते हो ज्यादा पनी नहीं निकालेंगे क्योंकि अभी काम बाकी है सफाई पाई तो आप कुछ इस यहां पर लगने का चंस भी नहीं है और सकते हो और वीडियो को सब्सक्राइब आप ज्रुड़ना और वीडियो को लाइक जरूर करना मिलते है नेक्स्विडियो ने में तब-तक प्रहड कि लिए जय हिनी जय भार्त